Hindustan Unilever limited के अंदर ऑलरेडी मैंने बताए थे, एंट्री भी दे दिया था, कह दिया था कि 2110, 2140, 2170 ये मंथली टारगेट्स हैं। सभी लेवल्स आपको देखने को मिलेंगी। डिटेली वीडियो अपलोड भी कर दिया था, स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ स्ट्रैटेजी समझा दिया था, पर स्टॉक हमारे सपोर्ट लेवल ब्रेक नहीं कर रहा है, उसके ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, ये बात भी बता दी थी। 1970 सपोर्ट लेवल एक है, उसके बाद 1900 दूसरा है। अगर इसके अंदर कौन सा भी लेवल ब्रेक करा आपको स्टॉक पूरा रिवर्स का रिवर्सल ट्रेड करता हुआ दिखेगा, वरना स्टॉक के अंदर 2110, 2110, 2140, 2170 लेवल पक्का से पक्का देखने को मिलेंगे। स्टॉक में एग्जिट मत करिए, आपका पोजीशन होल्ड करके चलिए। डिटेली वीडियो सपोर्टेड वीडियो भी अपलोड करा था दोस्तों, जो Hindustan Unilever लिमिटेड रिवर्सल जाता हुआ पैनिक हो रहे थे। आप देख सकते हैं 2110 भी अचीव हो गया है। आज के दिन 2137 को जाकर रिवर्सल हुआ है। अगर 2140 भी आज हमें लेवल अचीव होते दिखते हैं तो हम लोग आज भी एग्जिट हो जाते हैं। पैनिक होने की बात नहीं है, इसके अंदर वो लेवल भी अचीव हो जाएगा। 2170 जो प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट्स हैं वो भी अचीव हो जाएंगे दोस्तों। आज के दिन आप सभी को fresh entry and fresh exit level बताने वाला हूं। अब आप सोच रहे होंगे कि इतने लेवल अचीव होने वाले, फिर fresh entry fresh exit level क्यों, वो आपको डिटेली कैंडल चार्ट पे बता दूंगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Hindustan Unilever लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आप देख सकते हैं पिछली बार आप लोगों को मैंने एंट्री करा दिया था दोस्तों 2040 सही लेवल नहीं है अभी के लिए। जो पिछली बार मिला था वो भाई अपॉर्चुनिटी मिल गया था, पर इसलिए बार इस बार मिलेगा तो 2050 हमें देखने को मिलेगा। अगर हम लोग पहले भी एग्जिट होना चाहते हैं, क्योंकि ऑलरेडी बॉटम ट्रेंड लाइन के नज़दीक चल रहा है, already bottom trend line touch होने के बाद अप ट्रेंड लाइन ये स्टॉक टच नहीं किया है दोस्तों, फिर बॉटम के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यानी अगर ये बॉटम लेवल पे जाता हुआ ट्रेड करा तो अपॉर्चुनिटी सही मिली, अगर रिवर्सल जाता हुआ फिर से बॉटम ट्रेंड लाइन टच करा तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा 2000 लेवल देखने को मिलेगा, इससे ज़्यादा तो देखने को स्टॉक में नहीं मिलेगा। सपोर्ट इसका 1970 और 1900 ये दो सपोर्ट है। अगर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे हैं तो भी ये दो लेवल पे ही मेंटेन करना चाहिए, वरना एवरेज स्ट्रैटेजी स्टॉक में मेंटेन करिए ही मत। तो आप देख सकते हैं वो लेवल भी हमें देखने को नहीं मिले, तो हमें स्ट्रैटेजी तो मेंटेन करने के लिए नहीं मिली, क्योंकि सपोर्ट लेवल तक स्टॉक्स नहीं, स्टॉक ने रिवर्सल नहीं किया है। तो उसके हिसाब से जो इसके अंदर ये गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है दोस्तों, फ्रेश एंट्री लेवल बताने का मेरा यही मकसद है कि इसके अंदर जो गैप अप में ओपनिंग होते हुए स्टॉक दिख रहा है दोस्तों, इसमें रिवर्सल जाएगा। और एक बात, जो इसके अंदर ये गैप डाउन में ओपनिंग हुआ है ये भी रिकवरी के चांसेस है। तो आप सोच रहे होंगे, कंफ्यूज हो रहे होंगे क्या ये रिवर्सल जाएगा, क्या ये अप ट्रेंड जाएगा। दोस्तों ऑलरेडी ये बॉटम के बाद अप ट्रेंड लाइन टच नहीं कराए, आप लोगों को मैंने डिटेल ही बता दी और पोजीशंस होल्ड करके चलिए। अगर ये आगे बढ़ता हुआ दिखा स्टॉक तो अप ट्रेंड लाइन टच करता हुआ दिखा 2170 फाइनल आपको Hindustan Unilever लिमिटेड में देखने को मिलेगी। अगर ये यहाँ से रिवर्सल जाता हुआ दिखा तो बॉटम ट्रेंड लाइन नहीं, बॉटम ट्रेंड लाइन के नज़दीक 40 यानी 30 के नज़दीक 40 लेवल देखने को मिला तो फिर से आपको 2040 लेवल देखने को मिलेगा। तो फ्रेश एंट्री जो भी करना चाहते हैं Hindustan Unilever लिमिटेड के अंदर 2040 के पास करिए। पहले से जो एंट्री करके चल रहे हैं आगे बढ़ता हुआ 2170 के पास एग्जिट हो सकते हैं, पर अभी के लिए जो भी फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं मत करिए। आप सोच रहे होंगे कि आगे तो स्टॉक बढ़ने वाला है, रिवर्सल गया तो भी स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे, क्यों एंट्री नहीं लेने के लिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों अगर कौन से भी लेवल पे एंट्री ले रहे हैं तो 50 से हमें 60 रुपए की प्रॉफिट, 60 से लेके 100 रुपए की प्रॉफिट लेके चलना चाहिए। देखिए 2040 से तो मैं आप सभी को 100 रुपीज़ का प्रॉफिट दे चुका हूँ। अगर यहाँ से भी आगे बढ़ता हुआ दिखा तो 3 रुपीज़ इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग कम होंगे, पर रिस्क ज़्यादा होगा। इसीलिए अभी के लिए मैं आपको एंट्री लेने की सजेशन नहीं दे रहा हूँ Hindustan Unilever लिमिटेड के अंदर।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
नाइन्थ नवंबर 2020 मंडे आज का दिन है। Hindustan Unilever लिमिटेड का क्लोजिंग है दोस्तों 2132.55 पैसा। ये जो मैं टारगेट निकाला हूँ, टारगेट टेंथ नवंबर 2020 ट्यूसडे यानी कल के लिए निकाला हूँ। कल के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा अगर कल आप एंट्री लेके चल रहे हैं मेरे लेवल्स पे तो।